ड्राइवर से हारने वाला मंत्री बन गया और जीतने वाला सांसाधी रह गया जो त्रादि सिंधिया की हो रही जमकर किर्कि री बतादे मोदी सरकार की दूसरे कारिकाल का पहला बिस्ताथ हो गया है नरेंद्रु मोदी के कैबिनेट टीम में कई बड़े बदलाव किये गए हैं इस बार मंद्री मंडल में कई युवा चेहरों और महिलाओं और पिछडे वर्ग के लोगों को जगा मिली है वही कई एहन चेहरे को कैबिनेट से बाहर का रास्ता भी दिखाया गया है पिछले साल कांग्रेश से बीजेपी में सामिल हुए राज्य सभा सांसा जोद्रादि सिंधिया को उडियान मंद्राले का जिन्मा दिया गया है बदादे कि 2019 के लोग सभाचुनाव में जोद्रादि सिंधिया को अपनी परम परागत सीट गुना से हार का सामना करना पड़ा था जबकि उस समय मंध्य प्रदेश में कांग्रेश सरकार सत्ता पर काविश थी जोद्रादि सिंधिया को हराने वाले डाक्तर कृष्णपाल सिंग यादो कभी उनके प्रतिनी दी हुआ करते थे बाद में सिंधिया कांग्रेश शोरकर वीजेपी में चले गए हैं ऐसे में आब लोग सोसल मीडिया पर जोद्रादि सिंधिया को ट्रोल कर रहे हैं दरेसल ट्विटर पर लोग इस खबर पर अपनी प्रत्किरिया देते हुए लिख रहे हैं कि हारने वाला मंत्री बन गया और डेढ़ लाग वोटो से जीतने वाला सांसत ही रह गया एक ट्विटर यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा कि क्या बिडम बना है डेढ़ लाग वोटो से हारने वाला आज कैबनेट मंत्री बन गया है और जीतने वाला डाक्टर केपी यादो जीत कर भी हार गया एक यूजर ने कमेंट किया है कि ड्राइबर से हारने वाला मंत्री बन गया और जीतने वाला सांसद ही रह गया वही एक ट्वीटर हैंडल से इस खबर पर प्रत्किरिया देते हुए लिखा गया है कि ये भी किस्मत है हारने वाले सिंधिया मंत्री बन गया और जीतने वाले केपी यादो सांसद रहे गया, ट्वीटर हैंडल से कमेंट किया गया कि सिल्विया को हराने वाला साधारण MP रह गया, क्योंकि इनका राजा जुगाडू है जिसका कोई बीन धर्म नहीं है वही सोसलिस्ट तेज ट्वीटर हैंडल से लिखा गया है कि हारने वाला कैबिनेट मंत्री बन गया है और हराने वाला जोला ढोएगा, जब तक आप इस रहाश्य को नहीं समझेगा, तब तक चंद लोब लालच के चक्कर में जोला ही ढोईएगा गौर्त लभे ड्राइवर से हारने वाला मंत्री बन गया और जीतने वाला सांसाध ही रह गया इसी बात को जोड कर जोत्रादि सिंधिया की सोसल मीडिया पर खूब मजे लिए जा रहे हैं ऐसे ही खबरों से अब्रेट रहने के लिए सरोकार इंडिया से जोडे रहे सरोकार इंडिया न्यूजडेस की रिपोर्ट